warning strike के लिए youtube की तरफ से न्यू update आ चुकी है।
हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा।
बाप को नहीं सिखा रहा हूं, आपको सिखा रहा हूं। अब आप अपने हाथों से अपनी warning strike को रिमूव कर सकते हैं। आज से पहले क्या होता था, अगर आपके चैनल में कोई भी स्ट्राइक नहीं है और आप कोई कम्युनिटी गाइडलाइन का उल्लंघन करते हैं तो आपको youtube की तरफ से एक कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक मिलती थी। जो पहली स्ट्राइक होती थी वो warning strike रहती थी, जो आपके चैनल पर हमेशा बनी रहती थी। बट अब youtube के नए update के साथ ये आया है कि वो warning strike आप रिमूव कर सकते हैं। उस warning strike के सामने एक्शन का बटन आएगा जिसमें आपने कम्युनिटी गाइडलाइन के स्कूल को टेस्ट को पास करना पड़ेगा। अगर आप वो टेस्ट पास कर लेते हैं तो आप डेफिनेटली इस स्ट्राइक को हटा सकते हैं। तो आज की वीडियो के अंदर आपको सबसे आसान तरीका बताऊं कैसे आप उस टेस्ट को पास कर सकते हैं और कैसे अपनी warning strike को हटा सकते हैं। पूरा अच्छे से समझाऊं कंप्यूटर स्क्रीन पर ले जा करके। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक बात बोलना चाहूंगा, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो क्या कर रहे हो यार, सब्सक्राइब तो मारो। ये मेरा एक चैनल है, इसमें देख लीजिए warning strike है, आपको इसमें भी आती होगी ये कम्युनिटी गाइडलाइन warning strike. अब ये स्ट्राइक अगर आप हटाना चाहते हो तो आपने सिंपल से कोई स्टेप्स को फॉलो करना है। देखो चलो आपने ये ना ये स्ट्राइक देखो सबसे बेकार लगती है, हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं सबसे पहले। तो आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का ऑप्शन मिलेगा। सबसे पहले आपको दिखाया जाएगा कि आपकी किस वीडियो में स्ट्राइक पड़ी है, किस वजह से पड़ी है, वो भी आपको लिखाएगा। और साथ में आप देखेंगे आपको जो ये डिस्प्ले का ये ऑप्शन मिल रहा है, इसमें देखो यहाँ सामने आपको टेक एक्शन का एक ऑप्शन मिल रहा है। हमने अपील भी करी थी और वो अपील रिजेक्ट हुई थी 22 फरवरी 2022 को, ये रिजेक्ट हो गई थी और स्ट्राइक पड़ी थी 12 फरवरी 2022 को। काफी टाइम हो गया ये स्ट्राइक हटती नहीं, नहीं तो ऐसे टेक एक्शन में क्लिक करेंगे, टेक एक्शन में क्लिक करेंगे। अब आपने यहाँ पर से क्या करना है, देखो कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, यहाँ पर सब कुछ लिखा हुआ आएगा। नीचे बिगिन रिव्यू में क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर से आपकी वीडियो होगी, जो वीडियो आपने बनाई थी, जिस वीडियो में आपके स्ट्राइक आया था वो वीडियो यहाँ पर शो हो जाएगी। हमने एक सोफिया अंसारी के ऊपर वीडियो बनाई थी, सोफिया अंसारी के जो एमएस लीक हुआ था उसके ऊपर वीडियो बनाई थी। मैंने उसमें कुछ गलत नहीं बोला था, मैंने सिर्फ अपना ओपिनियन बोला था कि कैसे वो रियल है कैसे फेक है, वो चीज़ बताया था। और जहाँ तक मैंने उसमें बताया था कि फेक है, और उसमें मैंने खाली गलती करी थी कि अगर वो एमएस कोई देखना चाहता है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने टेलीग्राम का लिंक दे दिया, जहाँ से आप देख सकते हैं। तो वो चीज़ इलीगल था, हम लिंक प्रोवाइड नहीं करा सकते इस चीज़ का, तो उसके लिए मुझे मिली थी कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक। अब ये मैं हटाऊंगा स्ट्राइक को आपके सामने, और कुछ क्वेश्चंस इसमें ऐसे होते हैं जो बहुत ही टफ लेवल के होते हैं, बहुत टफ क्वेश्चन होते हैं, और उनका सही जवाब देना आपने। अब यहाँ पर नेक्स्ट में क्लिक करते हैं। नेक्स्ट में क्लिक करेंगे तो अगला पेज आपके सामने कुछ इस तरह का आएगा। अब ये मेन पेज होने वाला है, यहाँ पर देख लीजिए आपको एक ऑप्शन मिल रहा है टेक ट्रेनिंग और एक क्लोज। क्लोज करेंगे तो बैक आ जाएंगे आप फिर से होम पेज में, ये कैंसिल हो जाएगा। और टेक ट्रेनिंग यहाँ पर, यहाँ पर आपने क्लिक करना था, लेकिन अभी ध्यान देना, पहले ऊपर पढ़ लेते क्या लिखा है, your warning will be expired in 90 days, यानी कि आज जब आप ये ट्रेनिंग कंप्लीट करेंगे उसके 90 डेज बाद आपकी ये स्ट्राइक यहाँ से हट जाएगी। अब मैं आपको यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट बात बताना चाहूँगा। यहाँ पर ट्रेनिंग का मतलब है कि आपको कुछ सवाल पूछे जाएंगे, आपसे जब कुछ सवाल पूछेंगे आप लोगों को सही जवाब देने हैं, गलत जवाब दोगे तो आपकी ये ट्रेनिंग कैंसिल हो जाएगी, मतलब कि आप ये warning strike को हटा नहीं पाएंगे। इसलिए हमें सारे सवालों के जवाब सही देने हैं। अब मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आपको जवाब नहीं भी आता है बिना कहीं गूगल में सर्च करें, सिंपल से स्टेप बताऊंगा कि आप कैसे वो सही जवाब दे सकते हैं। सबसे पहले हम कुछ अपनी हेल्प लें, यहाँ से सबसे पहले टेक ट्रेनिंग में क्लिक करते हैं। आपने बहुत जल्दी देना पड़ता है, इसमें ज़्यादा टाइम नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पर लिखा आ रहा है कि देखो हमारी किस कारण से हमें स्ट्राइक मिली थी, अब उससे रिलेटेड हमें यहाँ पर सवाल पूछेंगे। आपके सवाल कुछ भी हो, रैंडम सवाल आते हैं, कुछ भी सवाल रहे, मैं आपको बताऊँ कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर नए टैब में एक यहाँ पर गूगल ट्रांसलेट को ओपन कर लेंगे। गूगल ट्रांसलेट का एक्सटेंशन आप जब लगा लेंगे तो आपके सामने ऐसा रहेगा ताकि आप इस पेज को हिंदी में ट्रांसलेट कर सकें। ट्रांसलेट करेंगे, यहाँ पर लिखा गया आपसे सवाल पूछे जाएंगे, जैसे कि एक निर्माता शीर्षक और विवरण के साथ एक वीडियो अपलोड करता है जो दावा करता है कि यह एक लोकप्रिय टीवी नाटक श्रृंखला का पूरा एपिसोड है। वीडियो में संपूर्ण प्रकरण शामिल है, लेकिन निर्माता की ओर से अतिरिक्त टिप्पणी भी है, तो यह उल्लंघन है कि नहीं है। यहाँ पर क्या है, ये एक बोल रहा है कि अगर आप किसी नाटक पर रिव्यू करते हैं तो अगर कोई बंदा ऐसा करता है तो ये उल्लंघन है कि नहीं है, तो हम नहीं कर देंगे। अगर मान लो आपको किसी का जवाब नहीं आता है तो आप उसके लिए क्या कर सकते हैं, मैं बताऊंगा अभी आपको। देखो ये हमारा जवाब सही निकला, उसके बाद अगला कर देंगे। मान लीजिए अगला प्रश्न है, कभी-कभी प्रश्न यहाँ पर लिखे हुए नहीं आते, कुछ शो नहीं होता है, तब आपने क्या करना है, या आपको जवाब नहीं आता तब आपने क्या करना है, यहाँ से पहले मैं ओरिजिनल लैंग्वेज में कर दूँ इसे इंग्लिश में, आप दोनों को टिक, यहाँ किसी एक को टिक कर देना, चेक करेंगे अगर सही निकला सही है, देखो this is incorrect, तो आपको पता चल गया कि इनकरेक्ट है। ट्राई अगेन में क्लिक करेंगे, ऊपर आगे सेलेक्ट कर लेंगे, चेक में क्लिक करेंगे, हमारा जवाब सही निकलेगा, करेक्ट निकल गया। बस ऐसे ही आपने सभी को जवाब देने हैं, आपको पढ़ना नहीं है, किसी एक में क्लिक कर दो, अगर आप पढ़ना चाहोगे तो आपको सही रहेगा, नहीं तो आप किसी में क्लिक करना राइट हो गया हमारा, गलत होता हम दूसरा ऑप्शन सेलेक्ट कर लेते। यहाँ पर आप चाहे तो फिर से इसे ट्रांसलेट कर सकते हैं। बेटी अपने जीवन का एक दिन दिखाते हुए वीडियो अपलोड करती है, वीडियो के एक भाग में वह अपने पसंदीदा उत्पाद की समीक्षा करती है और वीडियो के विवरण में उत्पाद वेबसाइट लिंक का अनुसरण करके प्रोत्साहित करती है। उल्लंघन नहीं है उल्लंघन, तो आप ऐसी जवाब दे सकते हैं। बस हमें सात सवाल के जवाब देने होते हैं, ज़्यादा नहीं। जैसे आपको यहाँ पर लग रहा है कौन सा सही हो सकता है, आप इनमें से सभी को कर दो क्लिक। अब चार ऑप्शन आए तो यहाँ पर लिखा जाए कौन कौन सही था, इनकरेक्ट इनकरेक्ट, तीसरा नंबर का करेक्ट है, तो ट्राई अगेन, तीसरा नंबर चेक, करेक्ट हो गया। ऐसे ही आपने करना है। सातवें नंबर का तीनों को सेलेक्ट कर लेते हैं, पता चल जाएगा कौन सा करेक्ट है, कौन सा करेक्ट है। Second is correct, second is correct, check, सॉरी कौन सा आया था, दोनों में से कौन सा करेक्ट था, आंसर वन is correct है, करेक्ट वन है, सॉरी मैंने गलती से कुछ गलत पढ़ दिया, वन करेक्ट है, करेक्ट हुआ। नेक्स्ट में क्लिक करेंगे, nice work your complete training, यानी हमने ट्रेनिंग को कंप्लीट कर लिया है। अब यहाँ पर देखो you warning will be expired in December इकतीस, यानी कि हमारी वार्निंग जो है वो दिसंबर इकतीस तक यहाँ पर एक्सपायर हो जाएगी। तो इस तरीके से आप ट्रेनिंग करके अपनी इसको कर सकते हैं। क्लोज ट्रेनिंग कर दीजिए, आप होम पेज में दोबारा से आ जाएंगे, बस यहाँ से क्लोज कर दीजिए, क्लोज हो गया। अब यहाँ दोबारा से क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लिखा गया ट्रेनिंग कंप्लीट, अपील रिजेक्ट हुई थी हमारी तारीख को, ट्रेनिंग कंप्लीट इतनी तारीख को। अब ये हमारी सॉल्व हो जाएगी, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लिखा गया will be expired in इकतीस दो हज़ार तेईस। तो इस तरीके से आप अपनी warning strike को रिमूव कर सकते हैं। मेरे ख्याल से सभी को स्टेप बाय स्टेप समझ में आ चुका होगा। इसके बाद आपको कोई और वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको अच्छे में समझा दिया। तो वीडियो कैसे लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बता देना, बाकी आगे आपकी मर्जी। यहाँ पर एक वीडियो आ रही है, इसको देखे बिना मत जाना। मैं मिलूंगा किसी और नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय उत्तराखंड।